Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में आज की वीडियो ज्येष्ठ अमावस्या 2021 9 या 10 जून व्रत, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, इसी दिन भारी सूर्य ग्रहण, तो कैसे करें पूजा और व्रत। हिंदू धर्म में Amavasya Tithi का एक विशेष महत्व माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार Amavasya Tithi को धर्म, कर्म, स्नान, दान और पितरों के तर्पण के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। साल 2021 में ज्येष्ठ अमावस्या 10 जून गुरुवार के दिन पड़ रही है। 10 जून को ज्येष्ठ अमावस्या के साथ ही वट सावित्री व्रत, शनि जयंती और साल का पहला सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। बता दें कि सूर्य ग्रहण के दिन कोई भी शुभ कार्य और पूजा पाठ आदि कार्य करने वर्जित माने गए हैं। अब कई लोगों के मन में यह सवाल होगा कि सूर्य ग्रहण के दौरान अमावस्या व्रत की पूजा या उपवास कैसे रखें, शनि जयंती पूजा कैसे करें या फिर वट सावित्री पूजा सूर्य ग्रहण के दौरान कैसे करें। तो आपको इन सब सवालों के जवाब आज इस वीडियो में मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि सूर्य ग्रहण में कैसे करें पूजा और उपवास। दोस्तों, बता दें कि यह सूर्य ग्रहण भी हमारे देश में नहीं दिखाई देगा। भारत में इस ग्रहण को पूर्ण सूर्य ग्रहण नहीं माना जा रहा। इस बार लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण आंशिक है, इसलिए इसमें सूता काल भी मान्य नहीं होगा। इसलिए इस दिन सभी कार्य यथावत चलते रहेंगे। ऐसे में आप अमावस्या व्रत, शनि जयंती पूजा और वट सावित्री व्रत और उपवास कर सकते हैं। अब जानते हैं क्यों खास है ज्येष्ठ अमावस्या। धार्मिक शास्त्रों में Jyeshtha Amavasya Tithi का बड़ा महत्व बताया गया है, क्योंकि ज्येष्ठ अमावस्या को शनि देव की जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। शनि जयंती पर लोग शनि दोष से बचने के लिए शनि दोष निवारण के उपाय करते हैं। इतना ही नहीं, बल्कि ज्येष्ठ अमावस्या पर शनि जयंती के साथ ही वट सावित्री का व्रत भी रखा जाता है, जिसे सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती है। मान्यता है कि ज्येष्ठ अमावस्या का व्रत रखने से घर में शांति और समृद्धि आती है, साथ ही व्यक्ति द्वारा जाने अनजाने में किए गए पाप दूर होते हैं। ज्येष्ठ अमावस्या विशेष रूप से सौभाग्यशाली और पुण्य फलदायी मानी जाती है। अब जानते हैं साल 2021 ज्येष्ठ अमावस्या व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। साल 2021 में ज्येष्ठ अमावस्या का व्रत 10 जून गुरुवार के दिन रखा जाएगा। Amavasya Tithi का प्रारंभ होगा 9 जून बुधवार को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से। Amavasya Tithi समाप्त होगी 10 जून गुरुवार को शाम चार बजकर बाईस मिनट पर। अब जानते हैं ज्येष्ठ अमावस्या व्रत की पूजा विधि के बारे में। वे जातक जो अमावस्या का व्रत रखते हैं या रखना चाहते हैं, वे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि कर लें और पहले पूरे घर की अच्छे से साफ सफाई करें। मान्यता है कि इस दिन पवित्र नदी, जलाशय या फिर कुंड आदि में स्नान करना शुभ होता है, लेकिन इस साल लॉकडाउन के चलते आप नदी में स्नान नहीं कर सकते, इसलिए घर पर ही स्नान के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इससे पवित्र नदी में स्नान के बराबर का ही फल प्राप्त होता है, साथ ही व्यक्ति की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। स्नान आदि के बाद भगवान जी का ध्यान करें। सूर्योदय के समय भगवान सूर्यदेव को जल का अर्घ्य दें।
ज्येष्ठ अमावस्या पर सौभाग्य के लिए भगवान शिव जी और माँ पार्वती की पूजा करें। इसके बाद अपने पितरों का स्मरण कर व्रत रखें। इस दिन दान दक्षिणा का भी काफी महत्व होता है, इसलिए इस दिन किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को अपनी इच्छा और सामर्थ्य अनुसार दान दक्षिणा दें। साथ ही गाय को भी रोटी अवश्य खिलाएं। इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा करें और पेड़ की जड़ में जल चढ़ाएं। इसके बाद पेड़ की परिक्रमा करें। अमावस्या का दिन बेहद ही शुभ होता है, इसलिए इस दिन सात्विक रहें। अमावस्या के दिन जरूर करें ये उपाय। मान्यता है कि पीपल के मूल में यानी जड़ों में भगवान विष्णु जी, तने में शिव जी और ऊपर ब्रह्मा जी का निवास होता है, इसलिए इस दिन पीपल के पेड़ पर सुबह जल चढ़ाना चाहिए और संध्या यानी शाम के समय दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है। इस दिन पितरों की शांति के लिए तर्पण और उपवास करें। साथ ही किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को वस्त्र या फिर अन्न का दान करें। हनुमान चालीसा का पाठ भी करना इस दिन फलदायी माना गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.